भगवान क्या करता है? असंभव को संभव करने वाले का नाम भगवाई जो असंभव है जैसे देखो किसी को सिर्दर्द है पांच-दस साल हो गया कितने डॉक्टरों के पास दिखाएगा कुछ भी नहीं हुआ पांच-दस साल सहां करना पड़ता है बात में किसी एक फकीर की दवाई ले लो ठीक हो जाए क्यों? ये पांच-दस साल उसको करनों का भोग भोग नाइए तब कहते हैं, there is no excuse English में कहते हैं, for each action there is a reaction and there is no excuse of ignorance of love action हर एक के काईदे कानून है तो वो कैसे पता चले? अभी मेरे अंदर पाप है, बीमारी है कैसे पता चला? शरीर के अंदर ये दो बीमारी आत्मा के अंदर भी पुण्यात्मा, पाप आत्मा, देवात्मा, महात्मा कहते है अगर आप किसी एक दॉक्टर के पास जाओ आपको मुझे कोई बीमारी नहीं वो तुर्ण एक्सरे निकाल के आपको दिखाएगा ब्लेक प्रेशर कितना है, डाइबिटीस कितना है हार्ट, हार्ट की आर्टरिस कितने ब्लोकेज हो है तुर्ण दिखाएगे आपको क्या कि उसी बीमारी है तो क्या है, यहां इस इश्वरिय विंश्विध्याले में यह हुआ नी होस्पिटर है क्या यहां बतासकते हो यह पाप आत्मा यह पुन्यात्मा यह देवात्मा अगर कोई आपको ف्री दबाई दिया देगा तो आप लेगे आप क्यों आयों कि आपको क्यों मंदिन में जाते हो पूजा करते हो भगमान को बांडे ओघ्ञान क्यों चाहिए यह पता हो ने से कभाया कि लिए दुम्या में मोखड़ा देखने प्राणी यह दिखाई देता है आत्मा का मुखडा कहा दिखाए देगा? जब आप रात को सोते हो, आखे बंद करके सोते हो, न देखते हो न सुनते हो, सपन कहां से आते हो? दिन में ये माता जी बुसा करते हो दिख नहीं, ये बाई ठीक नहीं, मैं बहुत अच्छे हो. ऐसे केते हैं न रात को जब आप आखे बंद करके सोयो ना देखते हो ना सुनते हो सपर कहां से आये बहां से आये तब का न भगवान चाहिए न डॉक्टर चाहिए न धर्व चाहिए कुछ ने चाहिए सिर्फ एक शब्द बुद्धी में याद रखो जीवन में कभी दुख अशान्ती नहीं रहा है यह एक शब्द भुलने के कारण यह दुख अशान्ती आये तब भगवान चाहिए नॉक्टर चाहिए सब चाहिए वो क्या एक शब्द है कि मैंने इस शरीर में जनम लिया है अंतिम स्वास तक इस शरीर के द्वारा एक एक सेकर मैं जो भी कर्म करता हूँ वो कर्म मेरे अंदर रिकोर्ड होता है इतना ही जान लिया तो बस कुछ में नहीं यह याद रखे कि मैंने इस शरीर में जनम लिया अंतिम स्वास्त अकले शरीर छोड़ देना है इस शरीर के द्वारा हर सेकत जो भी काम को रवा हर कर्म हर सेकत मेरे अंदर रिकॉर्ड होता है